गायत्री महामंत्र एक बार मेरे साथ दोहराओ। ॐ भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। बात जीवनी शक्ति की चल रही थी, या कहा जाए शक्ति की बात चल रही थी। शरीर में शक्ति होने से शरीर बलवान होता है, परंतु वो उसकी शक्ति बाह्य शक्ति होती है। शक्ति का जो मूल स्रोत है वो बाहर नहीं, अंदर होता है। कमजोरी और बीमारी का दोनों का आपस में संबंध है। कमजोरी और बीमारी का आपस में संबंध है। वो संबंध क्या है? अंदर से आदमी बीमार होता है और बाहर व्यक्ति कमजोर होता है। यानी कि अंदर की बीमारी बाहर अपने प्रभाव को कमजोरी के रूप में छोड़ती है। आपने देखा होगा, कोई मशीन है, यंत्र है, वो अपने काम को अगर ठीक तरह ना करे तो ठीक तरह काम ना करने के कारण उसके अंदर कमजोरी पैदा हो जाती है। इसी तरह से हमारा शरीर भी है जो यंत्रों के आधार पर चलता है। इतना अंतर जरूर है, संसार में जितनी भी मशीनरियां हैं वो लोहे से बनाई गई हैं, पर अंदर की जो मशीनरी है वो हार्ड मास से बनाई गई है। इसमें वो यंत्र काम करते हैं। व्यक्ति की बाहर की लापरवाही अंदर को प्रभावित करती है और अंदर की जो बीमारी है वो उसको बाहर प्रभावित करती है। मैंने जैसा अभी कहा, हमारे अंदर वो यंत्र काम करते हैं जो भगवान ने साधन के रूप में हमको दिए हैं, वो यंत्र हमारे अंदर काम करते हैं। अब जरा एक बात बताओ, जो सिस्टम ईश्वर ने हमारे अंदर लगा करके रखा है, अगर वो कमजोर पड़ जाएगा तो जो भी हम मुख से भोजन कहिए, जैसे भट्टी को जलाने के लिए उसके अंदर ईंधन डाला जाता है, और जब आप देखते हैं कि अग्नि की शक्ति कमजोर हो और ज्यादा ईंधन डाल दिया जाए तो उस अग्नि को भी वो ईंधन बुझा देता है। जो ईंधन उस भट्टी को चलाता है वो ज्यादा पड़ जाने के कारण भट्टी को भी, आग को भी बुझा देता है। कहते हैं बीमारी कीटाणुओं से लगती है, उससे रोग पैदा होते हैं, पर कीटाणु बाहर से नहीं जाते हैं, अंदर से पैदा होते हैं। किसके कारण पैदा होते हैं? जो आपने भोजन किया और आपके यंत्र ने ठीक काम नहीं किया, उसको पचाया नहीं, अगर उसमें कहीं भी कमी रह गई, जितनी कमी रह गई, उस कमी के रह जाने के कारण वो भोजन सड़ेगा, और सड़ेगा तो उसमें कीड़े उत्पन्न होंगे, और वो कीड़े उत्पन्न होंगे तो वो आपके शरीर में दौड़ते हुए खून को विषाक्त करेगा, और उस खून के कारण, क्योंकि खून पूरे शरीर को सप्लाई होता है, हर अंग को सप्लाई होता है, तो वो जो कमजोरी है जो भोजन के द्वारा पैदा हुई, वो सारे अंगों के अंदर चली जाती है। वो जो भोजन से रक्त बनता है, वो रक्त ये काम करता है कि वो हमारे अंगों को संचालन में शक्ति का काम करता है। पर जब शक्ति में ही कमजोरी आ गई, दोबारा से समझो, मैंने शुरू में कहा था बीमारी और कमजोरी दोनों एक ही चीज है, एक ही चीज के पर्यायवाची है। कैसे कहा? व्यक्ति बाहर से कमजोर होता है पर अंदर से बीमार होता है। व्यक्ति को जब अंदर से बीमार होता है, बाहर से आलस्य, निकम्मापन, उनिद्रा, ये सब उसके अंदर पैदा होने लग जाती है।
फिर दोबारा से समझिए, अगर आदमी का अंदर का यंत्र ठीक से काम कर रहा है तो उसके ठीक से काम करने के कारण आदमी के शरीर में स्फूर्ति रहती है, तेज रहता है, उमंग रहती है, एक कहिए एक छलांग लगाने की इच्छा उसके अंदर रहती है। परंतु वही आदमी है, सब चीज वो की वही है। अगर आपका अंदर का सिस्टम कमजोर पड़ गया है तो कमजोर, वो सारी कमजोरी आपके पूरे शरीर में दौड़ने लग जाती है और वो आपके हर मशीनरी के हर अंग को प्रभावित करती है और प्रभावित करने के कारण वो सारे जितने भी ऑर्गन्स हैं वो अपने काम को प्रॉपर तरीके से नहीं कर पाते। आदमी कैसा लाचार, मजबूर हो करके खड़ा हो जाता है। अब मैं फिर से एक बात कह रहा हूं, कई बार माताएं क्या करती हैं, बच्चा किसी दर्द के कारण रोता है और उसको दर्द को, उस बच्चे को चुप कराने के लिए वो थोड़ी सी अफीम घोल करके और उस बच्चे को पिला देती है। अफीम के नशे से वो जो उसका दर्द है वो तो उस समय महसूस उसको नहीं होता, परंतु क्या दर्द का कारण, दुख का कारण, रोग का कारण मिट गया? वो थोड़ी देर के लिए क्या होता है, थोड़ी देर के लिए शांत हो जाता है, परंतु जब उस अफीम का कारण हटता है तो वो फिर से रोग उभर करके आ जाता है। मैं यहां क्या कहना चाहूंगा, क्या उस अफीम के लेने से रोग कमजोर पड़ गया? रोग कमजोर नहीं पड़ा, उसके प्रभाव को देने के कारण रोग तो अंदर अंदर अपने काम को कर रहा है, और वो काम को करने के बाद जब उसका कारण हटेगा तो रोग कमजोर नहीं होगा, उतनी देर में और ज्यादा मजबूत हो जाएगा, उतनी देर में और ज्यादा मजबूत हो जाएगा। अब मैं फिर से कहता हूं, अगर हमें किसी को स्वस्थ करना है, अगर हमको किसी को स्वस्थ करना है तो बाह्य कारणों पर ध्यान ना दे करके अपने आंतरिक कारणों पर हमको ध्यान देना चाहिए। अगर हम आंतरिक कारणों को, साधनों को दुरुस्त करते चले जाएंगे तो उसका प्रभाव बाहर भी आकर के एक ताकत के रूप में आने लग जाएगा। ये सिद्धांत की बात हुई। जितने भी साधन हैं उनकी अपनी अपनी सबकी एक क्षमताएं होती हैं, हमें उस क्षमता को बराबर बना करके रखना चाहिए।
मैं ये कहूँगा, बाहरी कारण उतने जीव को प्रभावित, मैं दोबारा से बोलूँगा, ठीक से देखना। मौसम का प्रभाव, वातावरण का प्रभाव और वायुमंडल का प्रभाव, देश काल परिस्थितियों का प्रभाव, वो व्यक्ति को प्रभावित करता ही करता है। और उसको किसके रूप में? शरीर के रूप में व्यक्ति झेलता ही झेलता है। परंतु वो क्षमताएँ कहाँ से आती हैं? आदमी प्लेन में भी रहता है और आदमी पहाड़ों के ऊपर भी रहता है। दोनों के वातावरण में तो बहुत और मौसम में बहुत और परिस्थितियों में बहुत अंतर पाया जाता है। परंतु जो पहाड़ों में रहते हैं, उनके शरीर उसी के अनुरूप ढलते हुए चले जाते हैं। उस वातावरण में रह करके उनमें उतनी ही इम्यूनिटी पावर बढ़ती हुई चली जाती है। अब मैं फिर से कह रहा हूँ, जब ये इम्यूनिटी पावर यानी कि सहन शक्ति कमज़ोर पड़ती चली जाती है तो उस आदमी क्या करता है? कई बार ये करता है कि आवश्यकता ना होने पर भी उस तरह की चीज़ों को लेता है जो उसके लिए बाह्य साधन बन करके, जिनको वो बाहर से उपयोगी समझता है, उन साधनों को वो लेता है। परंतु उनको लेकर के जो वो अंदर के साधन हैं, वो कमज़ोर पड़ते हुए चले जाते हैं। पहले आदमी के पास साधन नहीं थे आवागमन के, तो आदमी पैदल चलता था और इतना पैदल चला जाता था कि आज उसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती, इतना पैदल चल लेता था। परंतु साधन पैदा हो गए, अब उसके लिए हितकारी लगते हैं, उनका वो प्रयोग करता है, परंतु उसने अपनी आंतरिक क्षमताओं को भी कमज़ोर कर लिया। और इन परिस्थितियों में अब उसका टिकना आसान नहीं है। पहले देखिए ना, आदमी के अपने जितने भी सामाजिक रिश्ते होते थे तो वो एक दायरे में होते थे, एक दायरे में होते थे। परंतु आज आदमी ने अपने दायरे का विस्तार कर लिया, क्योंकि आज दूरी समय के अनुसार छोटी हो गई, दूरी समय के अनुसार छोटी हो गई। आदमी उतना फासला रखता था जितने पर रिश्ते को निभाया जा सके, परंतु आज क्योंकि सांसारिक दूरी छोटी पड़ गई, इसलिए अब तो देश विदेश सब एक होता हुआ चला जा रहा है। मैं भी आपसे यही कह रहा हूँ, आज स्थिति क्या है, जो पहाड़ों में था वो मैदान में आ गया, जो विदेश में था वो अपने देश में आ गया। देखिए ना, आज वहां के बिल्कुल तारा ताजा फूल जो है वो वहां से तोड़ते हैं और हवाई जहाज से लेते हैं, हमारे देश में भेज देते हैं। हमारा देश भी यहाँ से कच्ची सब्जियां इस तरह की चीजें यहाँ से भेज देता है और वहां बिल्कुल ताजा जा करके मिल जाती हैं। आप सोच करके देखो, अगर उस पुराने समय में जो गाड़ी बैल का समय था, उस समय में किसान खेत में से तोड़ करके अगर कस्बे तक सामान को पहुंचाता था, आज एक देश से उतनी देर में दूसरे देश में सामान पहुंच जाता है। अर्थात समय का कोई अंतर नहीं आया, अंतर आया तो स्थान का अंतर आ गया। मैं दोबारा से कह रहा हूं, आप देखिए डब्बों में बंद रखी हुई चीजों के अंदर पता नहीं कहां से कीड़े आ जाते हैं, उनमें कीड़े पड़ जाते हैं। जैसे आप दाल वगैरह ये सब चीज रखते हैं तो उसमें कीड़े नहीं होते हैं, परंतु अपने आप पता नहीं कहां से उसमें पैदा हो जाते हैं। उसका कारण यही है, जब उसकी जीवनी शक्ति जो रखा हुआ है वो धीरे धीरे कमजोर पड़ती है तो उसकी कमजोरी के कारण उसके अंदर कीड़े पैदा हो जाते हैं। ऐसे ही हमारा सिस्टम भी है जो आमतौर से एक बार कमजोरी का कारण उसके अंदर पैदा हो जाए, हमारे अंग अवयवों में कमजोरी का कारण पैदा हो जाए, तो समझ लेना जितना उसको अप, अपना काम जो वो करता है वो अपने उस काम को उतना कर नहीं पाता है, उसका काम छूटता है। तो वही काम मैं दोबारा से बोलूंगा, एक बच्चा स्कूल में पढ़ता है, अगर वो अपना रोज का काम रोज पूरा कर लेता है तो उसके मानसिक जो अवयव है इस पर किसी तरह का कोई दबाव नहीं रहता, और वो एक दिन का काम छोड़ दे तो बोझ बढ़ जाता है।
बोझ बढ़ जाता।
अब मैं तुमसे कह रहा हूं, तुम यहां पर आए हुए हो, तुम्हारा अगर रोज का नियमित जो जप है, अगर उसको तुम आज का आज नहीं कर पाए तो मन पर एक बोझ उसका आ जाता है कि भाई मेरा इतना जप रह गया। मेरी बात समझ आ गई? और कल जब आप उसको करेंगे, आप अपनी नैतिक जिम्मेदारी मान करके उसको करेंगे जरूर, पर जब करेंगे तो वो आपको बोझ लगेगा। ठीक है बात समझ? ठीक इसी ही तरह से जब हमारे अंग अवयव अंदर के कमजोर पड़ जाते हैं और हमारी इच्छाएं बढ़ जाती हैं, तो हम बाह्य रूप से तो अपने आप को समर्थ, ताकतवर, मैं पूछता हूं कौन व्यक्ति है जो गरीब रहना चाहता है? और उस गरीबी को मिटाने के लिए कौन व्यक्ति ऐसा नहीं है जो प्रयासरत ना हो? ऐसा कौन व्यक्ति है जो जड़ी बूटियां खा करके अपने आप को ताकतवर नहीं बनाना चाहता? मैं बेटा ये भी कह रहा हूं, मैंने ऐसे व्यक्ति भी देखे हैं जो सांसारिक सुखों को भोगने के लिए तरह तरह की जड़ी बूटियों को खाते हैं कि हम ज्यादा से ज्यादा सुख भोगें संसार के, ज्यादा से ज्यादा सुख भोगें संसार के। परंतु सच बात ये देखो, वो बाह्य शक्ति अपने अंगों को दे करके उनकी शक्ति को तो बढ़ा लेते हैं, परंतु उसी अनुपात में जो आंतरिक शक्ति है, जो नेचुरल शक्ति है, जो ईश्वर की दी हुई है, वो कमजोर पड़ती हुई चली जाती है। अब मैं कहना क्या चाहता हूं, इस बात को समझिए। अगर आप अपनी आंतरिक शक्ति को बढ़ाना चाहते हैं तो शक्ति के खर्च पर आपको संयम बरतना ही पड़ेगा। यानी कि जो अंग जितना काम कर सकता है उससे, उसके दायरे से कुछ कम काम लिया जाए, उसके दायरे से कुछ कम काम लिया जाए। अच्छा, जब उस पर दबाव बढ़ते रहते हैं, या बहुत अच्छे से समझें, जो हमारे यहां उपवास की व्यवस्था की गई है वो इसीलिए की गई है, अगर अनावश्यक दबाव आपने अपने अंगों पर डाला है तो उनको विश्राम देने के लिए आपको उपवास करना पड़ता है। उससे क्या होता है, अंग अपनी खोई हुई क्षमता को उस खाली समय में दोबारा से फिर से रिकवर कर लेता है। उसका कारण यह है जो मैंने बताया, जो अपच हमारे अंदर पैदा होता है, उससे जो विष पैदा होता है, उसकी मारक क्षमता अपने आप हमारे अंदर से पैदा होती है, और उसके पैदा हो जाने के कारण, उसके पैदा हो जाने के कारण हमारी आंतरिक शक्ति बढ़ती हुई चली जाती है। ये समझाना चाहूंगा, जब ने, जो प्राकृतिक संतुलन है जब अंदर से बन करके आता है तो वो अपने आप में एक ऐसा गुण कहिए, एक ऐसा प्रभाव कहिए जो आपके अंदर से ही निकल करके, जैसे आपके अंदर से ज्ञान निकल करके आता है, और आपको कर्म क्षेत्र में आपकी सहायता करता है। वैसे ही आपकी शक्ति, अंगों की शक्ति, आंतरिक शक्ति अपने आप उभर करके आती है, जो आपको आपके दैनिक जीवन में जीने के लिए आपके काम आती है। मैं यहाँ फिर से कहूँगा, मैंने अभी कहा बीमारी और कमजोरी अलग अलग नहीं है, उनकी जड़ें हमारे पेट के अंदर हैं। जब अन्न नहीं पचता है तो अपने आप ही वो शुरू हो जाती हैं। इसलिए परम पूज्य गुरुदेव ने भी और हमारे ऋषि मुनियों ने भी आ, अरे वो हित भुक, मित भुक, रित भुक, ये उसके वो हैं। और ये नाम याद नहीं आ रहा मुझे, मुझे नाम याद नहीं आ रहा। उन्होंने इस बात को कहा, हितभुक जो तुम्हारे हित में हो उसको खाएँ, मितभुक जरूरत से कम खाएँ, ऋतभुक अर्थात ऋतु के अनुकूल खाएँ। नहीं, कई बार क्या होता है, मैंने देखा भी है कि कोई चीज ऋतु के अनुकूल नहीं है और आजकल भंडारण की सुविधा हो गई है, तो माल बेचने वाला अपने माल को स्टोर में भंडारण कर देता है और जब वो उसका मौसम नहीं रह जाता तब उसको बाजार में लेके आता है, फिर मनमाने रेट पर उसको बेचता है। परंतु जो जीव के कमजोर होते हैं, जो संयमी नहीं होते, वो उसको खरीद करके मनमाने रेट पर उसकी कीमत दे करके और फिर उसको खाते हैं। अब वो खाते तो जरूर है, परंतु वो ऋतु के अनुकूल ना होने के कारण अपना प्रभाव उल्टा देता है और उल्टा देने के कारण वो उसको कमजोर कर देता है। आपने देखा हो, ऋतु के अनुसार जब चीजें बाजार में आती हैं तो उनकी कीमतें भी ज्यादा नहीं होती हैं, और जो ऋतु के अनुकूल नहीं है उनकी कीमतें ज्यादा होती हैं। इसलिए आदमी मानसिक रूप से भी अपने ऊपर दबाव बनाता है, खर्च का दबाव बनाता है। वो सोचता तो है कि ये मुझे फायदेमंद रहेगी, परंतु सचमुच इतने दिन की टूटी हुई रखी है तो बाहर का आवरण बचा भी रहे तो आंतरिक रूप से वो कमजोर पड़ जाती है। ऐसे ही बाहर से आदमी चिकना चुपड़ा रहे, कुछ कुछ अपने उसमें रहे, वो बाहर से तो हष्ट-पुष्ट दिखाई देगा, परंतु अंदर से उसमें वो क्षमताएं नहीं रहेंगी। ठीक है बात समझ? इसलिए मैंने कहा बीमारी और कमजोरी का एक साथ अभिन्न रिश्ता है। कमजोरी बढ़ेगी तो उसी अनुपात में बीमारी भी बढ़ेगी, और बीमारी घटेगी तो कमजोरी भी उसी अनुपात में हटेगी। मैंने अभी कहा बाहर से कमजोर और अंदर से बीमार, बाहर से कमजोर और अंदर से बीमार। अब आप बाहर की कमजोरी का मिटाने का प्रयास करता है, हर आदमी बाहर की कमजोरी को देखता है और उसको मिटाने का प्रयास करता है, परंतु आंतरिक कमजोरी पर, बीमारी पर उसका ध्यान नहीं जाता। मैं फिर से कहता हूं, वो अगर कमजोरी को तो छोड़ दे और बीमारी को मिटा ले,
तो वो भी मिट जाएगी।
तो बीमारी के मिटाने से, बीमारी ही मूल कारण है, बीमारी ही मूल कारण है। अगर वो अपने सिस्टम को अंदर से ठीक कर ले तो बाहर की कमजोरी अपने आप मिटती हुई चली जाएगी। ये तो मैं बीमारी के संबंध में बात कर रहा हूं, परंतु इसी बात को अगर मानसिक रूप से जो हमारा सूक्ष्म शरीर है उसके स्तर पर देखा जाए, मैंने आपसे कहा व्यक्ति कर्म से बोझ नहीं मरता है, सोच से बोझ मरता है। सोच ही उसके लिए बोझ हो जाती है। जैसे पचा हुआ भोजन ना हो तो पेट बोझ मरता है, नहीं? आदमी के सिर पर ज्यादा बोझ हो जाए, जिम्मेदारी का बोझ हो जाए तो मन बोझ मरता है। इसलिए आदमी को भगवान ने अवसर दिया है। कैसा अवसर दिया है? वो समय के साथ साथ अपनी गति को करता हुआ चला जाए, समय के साथ साथ अपनी गति को करता चला जाए। आदमी क्या करता है? बाह्य प्रसार करता है, बाह्य अपना विस्तार करता है, परंतु अंदर से अपना विस्तार नहीं करता। और इसी के कारण तरह तरह के उपद्रव उसकी जिंदगी में खड़े हो जाते हैं। अपने आप को शुद्ध करना है तो ये बहुत जरूरी है कि आवश्यक परिश्रम हर व्यक्ति को करना ही चाहिए। मैं फिर से कहता हूं, अगर आप भट्टी जलाते हैं, अगर आप भट्टी जलाते हैं तो उसमें से आग की लपटें निकलती हैं, और वो लपटें अगर ऊपर कोई बर्तन में आपने जिस उद्देश्य के लिए भट्टी जलाई है उस पर बर्तन नहीं रखा है, और उसमें आप जो मान लीजिए कोई सब्जी बना रहे हैं, रोटी बना रहे हैं, कोई चीज बना रहे हैं, उसका आप सदुपयोग नहीं कर रहे हैं, तो जो उसमें से अग्नि निकल रही है वो तो वायुमंडल में बेकार चली जाएगी, उसका सदुपयोग नहीं हो पाया, नहीं हो पाया। इसी तरह से हमें भी जिस शक्ति का संचरण हम अपने अंदर कर रहे हैं उसका सदुपयोग हमको करना चाहिए। जब हम उसका सदुपयोग करते चले जाएंगे, और सदुपयोग करने के लिए क्या है, आंतरिक शक्तियां किस लिए हमको मिली हैं कि उन्हें बेगार में ना लगाएं।
गलत काम में ना लगाएं, काहे में लगाएं?
काम में लगाना।
अच्छे कार्यों में उनको लगाएं। तो जो परिश्रम है, जो आपका परिश्रम है, जो आपसे होगा, वो आपके आंतरिक जो शक्ति के जो अवयव हैं उनको भी दुरुस्त करेगा, और दूसरा आपका मानसिक स्तर भी सही रहेगा। आप सोच करके देखिए, अगर आप अपनी शक्ति का दुरुपयोग कर रहे हैं, उसे यानी कि गलत कार्य में लगा रहे हैं, तो गलत कार्य में लगाने के कारण आप सांसारिक रूप से भी कमजोर हो रहे हैं और मानसिक रूप से भी आप अपने आप में कमजोर होते चले जा रहे हैं। अब मुझे बताओ, जो कमजोर होगा उस पर मुर्दानगी आएगी या कि नहीं आएगी? उसमें निकम्मापन, आलस्य आएगा कि नहीं आएगा? बताइए, ये विकार पैदा होंगे कि नहीं होंगे? विकार शब्द मैंने लगाया है, अगर विकार शब्द लगाया है, वो विकार अगर पैदा होंगे तो वो आपके अंदर के सिस्टम को कमजोर करेंगे कि नहीं करेंगे? दोबारा से कहूंगा, जब किसी लोहे की चीज में जंग लगना शुरू हो जाता है तो आप उससे कितना ही बाहर से रगड़ लीजिए, एक बार लगना शुरू हो गया तो फिर वो रुकता नहीं है। अब मैं फिर से समझाऊंगा ये जंग क्यों लगता है। वायु में फैली हुई नमी, वायु में फैली हुई नमी जब लोहे की ऊपरी परत के साथ क्रिया करती है तो वो उसको जंग के रूप में, बीमारी के रूप में पकड़ लेता है। समझ आई बात? होना क्या चाहिए कि उस पर रेग मार मार करके और उस पर हवा को लोहे से ना छुए, हवा लोहे से ना छुए, इसलिए उसके ऊपर तुम्हारा प्राइमर और पेंट कर देते हैं और वो अपनी वास्तविक स्थिति में बचा रहता है। जो उसकी वास्तविक स्थिति है वो बनी रहती है। हमें भी अपनी उस वास्तविक स्थिति को बना करके रखना चाहिए जो हमारे स्वास्थ्य को बचा करके रखे। और आज आप ईमानदारी से देखिए, छोटे से बच्चे से लगा करके और बड़े व्यक्ति तक देखिए, आदमी की दिशा धारा क्या है, आदमी की जो जीवन की दिशा धारा है वो क्या है, किस दिशा में वो जा रहा है। अगर उस दिशा धारा को आप देखें तो कहीं ना कहीं उसमें विकार वहीं से उत्पन्न होने शुरू हो जाते हैं जहां से वो अपने जीवन को जी रहा है। देख लीजिए सच्चाई को, परंतु उसको वो समझ नहीं आती है, क्योंकि उसकी जो सशक्तता है, अंदर की सशक्तता है, उसे बाहर के प्रभाव की सहन शक्ति को, कई बार आपने देखा होगा ऐसे व्यक्ति होते हैं जो इस बात को मानते हैं, आ, हमें रात को दही खिला दीजिए, सवेरे कुछ और उल्टा सीधा खिला दीजिए, उनका पाचन तंत्र इतना मजबूत होता है कि उस सब चीज को पचा लेता है। परंतु मैं ये कह रहा हूं, जो वो पाचन तंत्र तो मजबूत है, परंतु जो उसके ऊपर वो दबाव बनाते चले जा रहे हैं, अपनी इच्छाओं का दबाव बनाते चले जा रहे हैं, वो धीरे धीरे करके उस दबाव के कारण अपनी शक्ति को कमजोर करता हुआ चला जाता है, उससे शक्ति क्षीण हो जाती है। समझ आई बात? उस समय तो उसको महसूस नहीं होता, पर जब शक्ति एक लेवल पर आती है, लेवल पर आती है जहां से वो उसके अंदर बीमारी को पैदा करना शुरू कर देता है। बीमारी तो उसी दिन से पैदा होनी शुरू हो गई थी जहां से उसने अपने सिस्टम को कमजोर करना शुरू किया था, परंतु वो दिखाई नहीं दी। दिखाई कब देती है? जब वो उस लेवल पर आ जाती है कि जहां से मतलब उससे नीचे गिरा तो आपको उसका परिणाम भोगना ही पड़ेगा। और मैं ये कह रहा हूं, व्यक्ति की अपनी क्षमता जब तक 25% नहीं रह जाती है, शरीर तब तक जवाब नहीं देता है।
नहीं देता।
75% खोने के बाद तब जवाब देता है, और जवाब दे देता है तो पच्चीस, पच्चीस परसेंट रहने के बाद फिर रिकवरी के चांस उसमें नहीं रहते, वो रिकवरी के चांस उसमें नहीं रहते।
पचहत्तर कहाँ से आ जाता है?
परंतु हमारा जो आयुर्वेद है, जड़ी बूटियां हैं, उनमें क्योंकि वो जीवनी शक्ति होती है, अगर व्यक्ति अपने आप को मतलब केवल इसलिए नहीं कि आपने, आप देखे होंगे बहुत से व्यक्ति विटामिन्स खाते हैं या बहुत सी ऐसी ताकतवर चीजें खाते हैं जो दवाइयों के रूप में उनको दी जाती हैं, परंतु वो केवल उस शक्ति के ऊपर बाहर से किया गया लेप है, क्षणिक लेप है।
छड़ी।
जैसे मैंने बच्चे को कहा अफीम आपने दे दिया, बच्चा रो रहा है, उसको कोई दर्द है या कोई दिक्कत है, तो आपने वो जरा सी घोल करके बच्चे को दे दी, तो बच्चा उसके नशे में आकर के सो जाएगा, सो जाएगा। ये ठीक जो एलोपैथी की दवाइयां हैं वो ठीक इसी तरह की हैं कि वो उस समय तो आपके उस रोग के प्रभाव को रोक लेती हैं, या कहिए कीटाणुओं को जहर के रूप में देकर के वो उनको मार देती हैं। परंतु कीटाणुओं को मारती हैं तो वो भी जीव हैं, वो मरते हैं तो आपकी जीवनी शक्ति भी कमजोर पड़ती है। बात समझ आई? इसलिए हमको अपनी आंतरिक शक्ति को अगर उभारना है तो जो कमजोरी है, ये कमजोरी बाह्य अंगों की भांति भीतरी अंगों से होती है और अपना काम ठीक तरह से नहीं कर पाती, जिसके कारण पचा हुआ जो हमारा मल है, अन्न है।
जो हमारे पेट में खाया हुआ अन्न है वो हमारे सिस्टम में जाकर के पच नहीं पाता। हमें क्या करना चाहिए? अपनी पाचन शक्ति को मजबूत करना चाहिए। अगर हम अपनी पाचन शक्ति को मजबूत करते हैं तो बाह्य प्रभाव आपके आंतरिक सिस्टम पर कोई किसी तरह का प्रभाव नहीं पड़ेगा, नहीं पड़ेगा। उसमें एक क्षमता पैदा हो जाएगी, झेलने की ताकत पैदा हो जाएगी, सहन शक्ति बढ़ जाएगी। किसमें सहन शक्ति किसके है? मन का वो है, मन की शक्ति है। वो शक्ति आपकी बढ़ती चली जाएगी। यानी कि पाचन तंत्र भी आपका ठीक हुआ और मानसिक शक्ति भी आपकी ठीक हुई। दोनों ठीक होंगे कि नहीं होंगे? इस तरह से व्यक्ति अपने आप को अच्छे से अच्छा बनाता चला जाता है। इसलिए दैनिक जीवन के अंदर संयम बहुत जरूरी है, संयम बहुत जरूरी है। आदमी कई बार जो ड्राई फ्रूट्स है इनको लेता है और इनको लेने के कारण वो इसलिए लेता है कि मेरे शरीर में ज़्यादा ताकत पैदा हो जाए, परंतु उनको लेने के बाद भी जब पाचन तंत्र ही ठीक नहीं है तो वो कच्चा माल ही हमारे मल के अंदर बाहर निकल जाता है। वो ठीक से हमारे शरीर में अपने काम को कर नहीं पाता, जिसके फलस्वरूप हम अनेक तरह की बीमारियों के शिकार बनते रहते हैं। बिना सिद्ध किया हुआ जो हमारा शरीर से मल निकलता है, पेशाब निकलता है, वो मतलब उसको पका हुआ, बिल्कुल जो कहना चाहिए जो पचा हुआ चीजें हों, उनको बाहर निकाले। आज आप देखते होंगे हम शरीर में कोई वो तो पत्थर तो खाता नहीं है, परंतु अंगों की कमजोरी के कारण पथरियां बनती हुई चली जाती हैं या दूसरे इस तरह के और जमते हुए चले जाते हैं। निर्बलता ज्ञान तंतुओं के निष्क्रिय होने के कारण, ज्ञान तंतुओं के निष्क्रिय होने के कारण निर्बलता आती चली जाती है। ज्ञान तंतु की बात मैं आपसे कर रहा हूँ। मान लीजिए आप मल विसर्जन करते हैं, हर आपके भगवान ने हमारे शरीर में सेंसर लगाए हुए हैं। सेंसर देखिए, एक तो मल का दबाव होता है, उसके कारण आप दबाव से मल को निकालते हैं, तो उसमें तो जितना दबाव होता है उतना निकल जाता है। परंतु एक दबाव कौन सा होता है जिसमें आपकी बॉडी सेंस करती है कि नहीं, मेरी अभी बड़ी आंत में और मल पड़ा हुआ है, नहीं जो पड़ा हुआ है, उसको भी मुझे बाहर निकालना है। तो आप नहीं निकालेंगे, वो सेंसर आपके अंदर काम करेगा और आपकी शक्ति उस पर जाकर के काम करेगी, बड़ी आंत पर काम करेगी, जिससे आपकी बड़ी आंत का मुंह खुलेगा और मुंह खुलेगा तो उसके अंदर पड़ा हुआ जो मल है वो बाहर निकलेगा। परंतु जब हमारी आंतरिक शक्ति कमजोर पड़ जाती है तो पड़ा हुआ जो मल है वो बाहर जो आ गया, जो प्रेशर में आ गया, बाहर आ गया, दबाव के कारण बाहर निकल गया, क्योंकि छोटी आंत उसमें डालती चली जा रही है, जो उससे बाहर आ गया उसने आपको, आपने मल विसर्जन कर लिया। और मल विसर्जन करने के बाद आपको संतोष हो गया कि मैं तो मल त्याग दिया, आज का मल मैंने त्याग दिया, उसको ये संतोष हो गया। पर उसको नहीं पता कि सेंस ने आपकी ने आंतरिक जो अंग है उसने सेंस ही नहीं किया कि बड़ी आंत में जरूरत से ज्यादा कितना भरा पड़ा हुआ है, उसको वो नहीं त्याग पाती और उसके कारण वो सड़ता रहता है और हमारे अंदर गैस पैदा करता रहता है और विषाक्त, आपने देखा हो जहां कहीं भी ये सड़ेगा तो उसमें से जो, उसमें जो उसमें निकलेगा, जो श्लेष्मा निकलेगा, वो हमारे शरीर में जाकर के उसका गलत प्रभाव छोड़ेगा। इसलिए हमें क्या करना चाहिए? गुरुदेव तो कहते हैं कि हमें भूख लगने के बाद ही खाना चाहिए। भूख लगने के बाद ही, यानी कि जब आपका सिस्टम मांग रहा हो, जब आपका सिस्टम मांग रहा हो तभी उसको उसका काम देना चाहिए। अगर हम उस समय पर देंगे, इसको ऐसा भी कहा है कि जैसे समय आता है तो खेती बीज की मांग करती है, बीज की मांग करती है, उसी समय पर ठीक बीज को डाला जाए तो वो बीज उग करके समय के अनुसार, मांग के अनुसार दिया गया है तो लहराती हुई फसल के रूप में काम आता है और अपना उत्पादन देता है। ऐसे ही गुरुदेव कहते हैं, अगर आंतरिक शक्तियां मांग कर रही हैं कि मुझे ये चीज चाहिए, तो हमें उसी समय पर वो चीजें उनको देनी चाहिए। और देने से फिर क्या होगा? वो ये होगा कि वो शक्ति आपके शरीर में उसी तरह से अपने काम को करेगी और उसका लाभ आपको मिलेगा। आप देखते होंगे कई बार भूख के कारण बेचैनी आदमी अनुभव करता है, बेचैनी अनुभव करता है। एक बेचैनी तो मानसिक होती है और एक बेचैनी वास्तविक भूख की बेचैनी होती है।
कोई रोग ना हो तो भी व्यक्ति के अंदर सैकड़ों रोग जो मानसिक रोग के रूप में है, वो अंदर ही अंदर पनपते रहते हैं। और वो कौन से मानसिक रोग के रूप में है? आपकी जरूरत नहीं है किसी चीज की, परंतु आप उस चीज को इसलिए लेते हैं कि मेरी इच्छा पूरी हो जाए। मतलब आपके शरीर को उसकी जरूरत नहीं है। अगर आप उस चीज को लेते हैं तो इसलिए लेते हैं कि मेरी जो इच्छा है, दोबारा से कहूंगा, ये किसके साथ लगी है, ठीक से समझ लेना। परिवेश से वातावरण बनता है, परिवेश से वातावरण बनता है और वातावरण से घटनाएं बनती हैं और उन घटनाओं में दोबारा से समझना विचार बनता है और विचार ही इच्छा बनता है। हमारी जरूरत नहीं है, पर बाजार में तरह तरह की चीजें बनने लग गई और समाज उनका उपयोग करने लग गया। तो हमें भी ये लगता है, मैं जैसे अभी कहूंगा, आजकल ड्राई वो फास्ट फूड जिनको कहते हैं, जंक फूड जिनको कहते हैं, उनकी क्या आवश्यकता थी? कोई आवश्यकता तो थी नहीं। आदमी ने अपना पेट भरने के लिए, जेब भरने के लिए उस तरह के खाने समाज में ला करके खड़े कर दिए और अज्ञानी बच्चे उनको खाने लग गए और उनमें इस तरह के स्वाद भी डाले गए जो उनको अपनी तरफ आकर्षित करते हैं और उसको करने के कारण वो आज हमारे प्रचलन के अंदर शुरू हो गए। उस समय तो उसका नहीं पता लगा कि इसका क्या नुकसान होगा, परंतु अब जाकर के ये पता लग रहा है कि वो कितनी बड़ी हमारी गलती थी जो हमने उनको शुरू किया। अब मैं फिर से कहता हूं अगर कि व्यक्ति बहुत सारे काम ऐसे भी करता है जो अपनी आवश्यकता की पूर्ति के लिए नहीं करता है, अपनी केवल मानसिक इच्छा की पूर्ति के लिए उन कामों को करता है। तब तो वो अज्ञानता में उन कामों को कर लेता है, परंतु अज्ञानता में करने के कारण उसका दुष्परिणाम या दुष्प्रभाव ये होता है कि एक समय के बाद वो हमको अपना प्रभाव दे करके और हमको रोग की तरफ ले जाते रहते हैं। परंतु जैसा मैंने कहा, शक्ति जब तक 25% नहीं रह जाती है, वो 75% को खर्च कर लेता है। जब रिजर्व में आकर के लग जाता है तब उसको ये महसूस होता है कि मैं ये क्या कर बैठा, तब तक उसको पता नहीं लगता है। आज मैं एक ही बात कहना चाहता हूं कि व्यक्ति को अपने रोग को मारने के साथ साथ, रोग को मारने के साथ साथ अपनी आंतरिक क्षमता को बढ़ाना चाहिए। अपनी आंतरिक क्षमता को आप जितना बढ़ाते चले जाएंगे वो आंतरिक क्षमता बाह्य कमजोरी को अपने आप ही खत्म करने लग जाएगी। इसलिए आंतरिक गुण की ज्यादा आवश्यकता है और वो आंतरिक गुण जो आपके अंदर पैदा होगा उसका केवल एक ही साधन है, वो क्या है? जिसको आप साधना कहते हैं। वो साधना किसकी साधना है? मैं तो एक ही बात साधना के लिए कहूंगा, संयम की साधना ही सबसे बड़ी साधना है।
सबका सूत्र है सही।
नहीं, इसलिए व्यक्ति को ना अनावश्यक सोचना चाहिए और ना अनावश्यक करना चाहिए। आज का समय पूरा हो रहा है, आज की बात को यहीं पर संपन्न कर रहा हूं। ओम शांति ही शांति ही शांति।